नमस्कार दोस्तों, EMFT lecture series में आपका बहुत स्वागत है। इस वीडियो से जस्ट पहले magnetic flux density due to DC current carrying straight wire का एक्सप्रेशन डिराइव कर चुके हैं। इस वीडियो में फुल फोकस करेंगे कि फाई वन और फाई टू क्या है। ये देखिए यहाँ पे, ये आपकी एक स्ट्रेट वायर है और इस वायर के अंदर से आपका कोई भी एक करंट है जो पास हो रहा है। जहाँ करंट की एंट्री होती है वहाँ पे मैंने सेकंड मार्क कर दिया है, जहाँ करंट बाहर निकल जाएगा वायर से वहाँ पे मैंने फर्स्ट मार्क कर दिया है। ये आपका पॉइंट P है और ये पॉइंट P इस वायर से r distance दूर है और हमें यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी पता करनी है। ठीक है, ये जो पॉइंट P है, ये पहले बात तो जहाँ भी आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालनी हो वहाँ से ठीक एक परपेंडिकुलर आप ड्रॉ कर दीजिए। हमने ये परपेंडिकुलर यहाँ पे ड्रॉ किया है, तो जो एक्सट्रीम एंड्स हैं आपकी वायर के वो आपको P point से मैच, अ, मैच कर देने हैं। तो यहाँ से जो सेकंड आपका लोअर जो एंड था ये हमने P point से जोड़ दिया और जो वायर का अपर एंड था वो भी हमने P point से जोड़ दिया। अब ये जो आपका एक परपेंडिकुलर आपने ड्रॉ किया है, इससे आप एंटी क्लॉकवाइज अगर घूम जाएं और इस लाइन तक, तो ये एंगल होता है phi two angle. Phi two angle पता करने के लिए आपको एंटी क्लॉकवाइज घूमना है और जो आपका परपेंडिकुलर ड्रॉ हो रखा है इससे जो फर्स्ट एक्सट्रीम एंड था इस लाइन तक आपको क्लॉकवाइज मूव करना है, वो आपका फाई वन एंगल है। तो अगर ऐसा है तो फिर ये एक्सप्रेशन हमने डिराइव कर लिया था। अब हम इसी पॉइंट को फिर से समझने की कोशिश करेंगे सेकंड केस में। ये आपकी वायर है, ये आपका सेकंड एक्सट्रीम एंड है और ये आपका फर्स्ट एक्सट्रीम एंड है और हमने यहाँ पे पॉइंट P पे क्या करना है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी निकालना है। तो इसके लिए हम क्या करें, सबसे पहले तो परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो। तो यहाँ पे ठीक यहाँ पे एक परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ कर दिया, ठीक है। और अगर वायर आपकी छोटी है और वायर का कोई भी पॉइंट उस परपेंडिकुलर ड्रॉ पे कनेक्ट नहीं होता है तो आप डॉटेड फॉर्म में उस वायर को थोड़ा सा एक्सटेंड करके भी दिखा सकते हो, ठीक है। ये हो गया आपका। अब देखो क्या करना है, अब ये जो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था इसको डार्क लाइन से प्रेजेंट कर दो। अब देखो थीटा वन और थीटा टू ही हमें चाहिए, बाकी तो वैल्यू सारी कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है। तो ये देखो आप सेकंड ये जो है इसको आप पॉइंट पी से कनेक्ट कर दो। अब परपेंडिकुलर से इस लाइन तक आप एंटी क्लॉकवाइज मूव करो, आपका Q2 मिल जाएगा, ठीक है। Q2 क्या होगा, वो एंगल जो सेकंड एक्सट्रीम एंड से कनेक्ट होता है। तो यहाँ पे जो एंगल होगा बच्चों ये होगा हमारा फाई टू, ठीक है। लेकिन जो हमारा फाई वन है वो क्या है, वो होगा एंगल जो फर्स्ट एक्सट्रीम एंड से कनेक्ट होगा लेकिन क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। तो यहाँ से जब मैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आऊँगा, ये देखो पहले तो जो फर्स्ट पॉइंट है इसको पी पॉइंट से कनेक्ट कर दीजिए, हो गया कनेक्ट, ये ये सेकंड वाला भी कनेक्ट हो गया, फर्स्ट वाला भी हो गया। अब देखो इस परपेंडिकुलर से इस रेड लाइन तक का जो एंगल है वो आपका फाई वन एंगल नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें एंटी क्लॉकवाइज जाना पड़ता है तब मैं इस रेड लाइन तक पहुँचता हूँ, लेकिन क्यू वन एंगल हमेशा क्लॉकवाइज मूव करने से ही हमें मिलेगा। तो इस परपेंडिकुलर जो ड्रॉ किया है इसको आप अगर क्लॉकवाइज मूव करोगे तो आपको इस डायरेक्शन में घूम के आना पड़ेगा, और ये डायरेक्शन घूम के आओगे तो फिर आपको यहाँ पहुँचना पड़ेगा। तो अगर मान लीजिए ये परपेंडिकुलर और ये जो रेड लाइन है जो फर्स्ट एक्सट्रीम एंड से पॉइंट पी तक कनेक्ट है, अगर इसके बीच का एंगल आपको बता रखा हो फाई वन है, तो इस फार्मूले के अकॉर्डिंग एंटी, अ, क्लॉकवाइज आप घूम के आओ तब आपको ये एंगल पता लगेगा, और जब क्लॉकवाइज घूम के आओगे तो ये एंगल कितना हो जाएगा, this is 360 minus phi one. यही वैल्यू आप इस फार्मूले में पुट कर दें तो इस पॉइंट पी पे जो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का एक्सप्रेशन है वो आपके सामने होगा। This is mu naught divided by four pi current upon A. अब देखो sine theta one, theta one कितना है, 360 माइनस थीटा वन, ये है एक्चुअल में थीटा वन आपका। तो 360 माइनस करोगे तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, minus sine theta one plus theta two क्या है, थीटा टू आपका डायरेक्ट है और वो एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हैं, वही आपका थीटा टू दे रखा है, तो ये आपका एज इट इज रहेगा साइन थीटा, अ, सॉरी फाई, ये फाई वन है, ये फाई टू है। ये आपका एक्सप्रेशन आ चुका है इस पर्टिकुलर केस में। अगर कोई डाउट आपको अभी भी है तो तीसरे केस पे आएँगे, तीसरे केस को फिर से समझने की कोशिश करेंगे। ये आपकी कोई स्ट्रेट वायर है, ध्यान से समझिए। इस स्ट्रेट वायर से आपका कोई करंट है, I current जो पास हो रहा है। इस स्ट्रेट वायर के दो एक्सट्रीम एंड्स हैं, ये आपका सेकंड एंड है और ये आपका फर्स्ट एंड है। यहाँ पॉइंट पी पे इस वायर से जो करंट पास होता है उसकी वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी आप निकालना चाहते हो। तो पहला काम तो बच्चों ये किया करो कि आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो इस पॉइंट से, ये आपका परपेंडिकुलर है।
अब ये जो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था डायरेक्टली ये इस वायर से कनेक्टेड नहीं है, लेकिन इस वायर को आप डॉटेड लाइन से थोड़ा सा एक्सटेंड कर दो, ठीक है। अब देखो पहला तो क्या करो, सेकंड पॉइंट इस पी पॉइंट से जोड़ दो और फिर आपका जो फर्स्ट पॉइंट है वो भी इस पी पॉइंट से जोड़ दो, ठीक है। अब ये देखो इस परपेंडिकुलर से फर्स्ट पॉइंट तक अगर आप क्लॉकवाइज मूव करते हो तो एंगल क्या होगा, फाई वन। लेकिन इस परपेंडिकुलर से सेकंड पॉइंट तक एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हो तो आपका होगा फाई टू, ठीक है। तो let us से ये एंगल जो है इनके बीच का परपेंडिकुलर और सेकंड पॉइंट के बीच का जो एंगल है उसको मैं फाई टू बोल देता हूँ। तो क्या यहाँ पे हम as it is phi two लिखें? नो, क्योंकि ये जो फाई टू है परपेंडिकुलर से सेकंड एक्सट्रीम पॉइंट और पी पॉइंट के बीच जो डॉटेड लाइन है उसको मिलाएँगे तो मुझे यहाँ पे क्लॉकवाइज ही चलना पड़ता है, लेकिन चलना मुझे एंटी क्लॉकवाइज चाहिए जब मैं क्यू फाई टू एंगल पता करूँगा। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज चलूँगा और घूम के जो सेकंड पॉइंट और पी पॉइंट के बीच का डॉटेड लाइन है वहाँ तक मैं जाऊँगा। वहाँ तक अगर मैं गया तो फिर मैं यहाँ आया, राइट। अगर ये एंगल फाई टू है तो एंटी क्लॉकवाइज में मुझे कितना घूमना पड़ेगा, this is 360 minus phi two, है ना। तो एक्चुअल में जो फाई टू एंगल है वो 360 माइनस फाई टू आपको लिखना पड़ेगा। और इस तरीके से आपके यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो क्या होगी, this is mu naught divided by four pi current upon A. अब देखो थीटा वन तो बिल्कुल सही है, परपेंडिकुलर से फर्स्ट एक्सट्रीम एंड और पी के बीच की जो डॉटेड लाइन थी उसको आपने मिलाया, तो यहाँ से जब आप यहाँ चले तो नेचुरली आपकी डायरेक्शन क्लॉकवाइज है, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन है तो क्लॉकवाइज ही हमें कंसिडर करना था, तो ये हमने डायरेक्टली हमने साइन फाई वन लिख दिया। लेकिन जैसे ही हमने फाई टू के बारे में देखा तो फाई टू कब आना चाहिए, जब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम मूव करें। तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव किया तो मुझे 360 माइनस फाई टू ट्रेवल करना पड़ा, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा साइन 360 माइनस फाई टू ये, और इसकी वैल्यू क्या होती है, माइनस साइन फाई टू। तो इसका मतलब जो आपका बी है ये आ गया mu naught upon four pi current upon A, this is sine phi one minus sine phi two. ये आ गया बच्चों आपका मैग्नेटिक फील्ड। अब हम फोर्थ केस कंसीडर करेंगे फटाफट, और फिफ्थ केस में आप मुझे कमेंट सेक्शंस में ज़रूर बताएंगे कि यहाँ पे एक्चुअल में ये जो एक्सप्रेशन है ये कैसे चेंज होगा। तो ये फटाफट देख लेते हैं। ये हमारा पी है, ये वायर का फर्स्ट एंड है, ये वायर का सेकंड एंड है। पहला काम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दीजिए, दूसरा काम, फर्स्ट पॉइंट से पॉइंट पी को डॉटेड लाइन से मैच करा दीजिए। अगला काम, पी से जो सेकंड पॉइंट है आपका वहाँ पे भी डॉटेड मैच करा दीजिए। अब देखिए परपेंडिकुलर से अगर आप फर्स्ट पॉइंट वाली जो लाइन है उसको कैसे कवर करोगे, क्लॉकवाइज, है ना। मान लीजिए ये एंगल जो है ये फाई वन है और ये एंगल जो है ये फाई टू है, लेकिन आपको ये देखना है कि हमारा जो रूल है वो क्या है। इस परपेंडिकुलर से फर्स्ट पॉइंट और पी पॉइंट के बीच की जो डॉटेड लाइन है वहाँ तक मुझे पहुँचना है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो अगर मैं ऐसे पहुँचता हूँ तो क्या हुआ, एंटी क्लॉकवाइज हो गया ये तो, तो इसका मतलब मुझे बच्चे घूम के आना पड़ेगा ये यहाँ। और ये अगर फाई वन है, पूरा घूम के आता तो 360 होता, बट फाई वन ऑलरेडी चला गया, तो मैं कितने एंगल मैंने कवर किया यहाँ पे, 360 माइनस फाई वन। तो इसका मतलब इस फोर्थ केस में जो मेरी मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है वो होगी mu naught divided by four pi, ये फोर पाई है, this is current upon A. तो यहाँ पे थीटा वन जो कंसिडर करोगे वो 360 माइनस थीटा वन कंसिडर करोगे, तो साइन थीटा वन क्या हो जाएगा, sine of 360 minus theta one. तो this is sine 360 minus phi one, sorry theta नहीं फाई है, ठीक है, प्लस अब ये देखो ये जो परपेंडिकुलर है इससे सेकंड एक्सट्रीम एंड और पी पॉइंट के बीच की जो डॉटेड लाइन है उस तक चलो, लेकिन चलना कैसे है, फाई टू में एंटी क्लॉकवाइज। और देखो बच्चों हम यहाँ पे किस तरीके से चल रहे हैं, फाई टू, राइट। ये एंगल आपका थीटा वन है, ठीक है, यहाँ पे 360 माइनस थीटा वन, ये आपका एक्चुअली ये एंगल आपका पॉजिटिव एंगल ही होगा, बिल्कुल ठीक है। और यहाँ आप आएंगे तो थीटा आएंगे, ठीक है। आ, एक बार मैं फिर से ये कॉन्सेप्ट आपको ज़रूर बता दूं। जो पहला एंड है अपवर्ड चलना है तब थीटा चेक करना, जो दूसरा एंड है वहाँ आपको डाउनवर्ड चलना है तब एंगल चेक करना। यहाँ पे परपेंडिकुलर लाइन ये थी, इससे ऊपर चलाऊंगा तो मेरा थीटा वन है, इससे नीचे आऊँगा थीटा टू है, तो यानी आपको घूमने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो कंफ्यूज मत होना प्लीज़।
This is mu naught divided by four pi I upon A. ऊपर चलना है तो थीटा वन है, बिल्कुल ऊपर चल के ही थीटा वन आया है, और नीचे चलना है तो थीटा टू है, नीचे चलने से ही हमारा थीटा टू आया है। और इस केस को भी मैं फटाफट सोल्व कर देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो। सबसे पहले ये वायर का फर्स्ट एक्सट्रीम एंड है, ये वायर का सेकंड एक्सट्रीम एंड है, और इससे जो वायर में करंट है वो आई है। तो पहले आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए, फिर आप एक डॉटेड लाइन से इसको मैच कर दीजिए। तो पहला काम क्या होगा, जो आपका फर्स्ट एक्सट्रीम एंड है वहाँ से आप एक डॉटेड लाइन ड्रॉ कर दीजिए, सेकेंड एक्सट्रीम एंड है वहाँ से भी एक डॉटेड लाइन एंड कर दीजिए। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। अब ये देख लीजिए, इससे अगर आप डाउनवर्ड डायरेक्शन में आते हो तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में थीटा टू के लिए आना है और फाई टू के लिए, तो ये आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में फाई टू है, तो फाई टू ठीक है। लेकिन जो आपका फर्स्ट है फाई वन, वो अपवर्ड डायरेक्शन में आना चाहिए, बट इस परपेंडिकुलर से आप जब नीचे आते हो, फर्स्ट एक्सट्रीम एंड और पी पॉइंट के बीच जो डॉटेड लाइन है इस तक पहुंचने के लिए आपको डाउनवर्ड डायरेक्शन में आना पड़ा। तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आओगे तो आपको वो नेगेटिव लिखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो फाई वन है वो अपवर्ड डायरेक्शंस में है और फाई टू जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। तो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज को अगर छोड़ भी दें तो फाई वन आपका क्या होगा, अपवर्ड। क्यों? क्योंकि जो फर्स्ट एक्सट्रीम एंड है वो अपवर्ड वाला है, सेकंड एक्सट्रीम एंड जो वायर का है वो डाउनवर्ड वाला है, तो ये आपका क्या है, डाउनवर्ड। सिर्फ इतनी सी बात ध्यान रखेंगे तो भी आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे ये देखिए फाई टू तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन फाई वन अपवर्ड होना चाहिए, बट यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। तो अगर डायरेक्शन अपोजिट हो जाती है तो वहाँ पे नेगेटिव साइन लिख सकते हो। तो जो बी है वो क्या मिला, this is mu naught divided by four pi I upon A. Phi one opposite directions में है, होना चाहिए था अपवर्ड, बट इस केस में है ये डाउनवर्ड, तो यहाँ लिख दो minus sine phi one plus phi two आपका डाउनवर्ड डायरेक्शंस जब चलते हैं तब आना चाहिए, तभी यहाँ पे आया है, तो इसको एज इट इज लिख दिए साइन फाई टू। ठीक है, तो ये है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। जहाँ भी पॉइंट पी दे रखा हो, एक स्ट्रेट वायर है जो डीसी करंट कैरी करती है, पॉइंट पी पे मैग्नेटिक फील्ड निकालना हो तो ये जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे थीटा वन और थीटा टू का ही कॉन्सेप्ट है, जरूर ध्यान रखना। जो थीटा वन है वो जो फर्स्ट एक्सट्रीम एंड आपने माना है, परपेंडिकुलर लाइन से अपवर्ड आप चलोगे तो वो आपका थीटा वन होता है, और परपेंडिकुलर लाइन से डाउनवर्ड जब चलोगे तो वो आपका थीटा टू होता है। तो इस तरीके से हम ये साइन बदलेंगे। अगर हमारी डायरेक्शन चेंज होती है, थीटा वन अगर मुझे डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रैवल करके पता लगता है तो फिर हम उसका नेगेटिव साइन लिख देंगे, और अगर थीटा टू अपवर्ड डायरेक्शन में चलने से पता लगता है तो फिर यहाँ पे साइन थीटा टू से पहले हम साइन को चेंज करके नेगेटिव लिख देंगे। यही आपका कॉन्सेप्ट है। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.